दोस्तों आज की इस वीडियो में हमने एक इसी जानकारी लेकर आपके साथ हाजिर हुआ हूं इस वीडियो में, जिसके लिए आप कमेंट करते थे कि अगर आपने कोविड वैक्सीन का टीका लगा लिया है और उसमें आपका सर्टिफिकेट में नाम वगैरह गलती हो चुका है, नाम, डेट ऑफ बर्थ या मोबाइल नंबर कोई भी चीज़ गलती हो चुका है, तो आप बिना हॉस्पिटल जाए, बिना हेल्थ विभाग से मिले आप खुद से ऑनलाइन उसे करेक्शन कर सकते हैं, वो भी तीस मिनटों में। जी हाँ, तो आज की इस वीडियो में हमने आपको ऑनलाइन पूरी कंप्लीट प्रोसेस बताने की कोशिश किया हो, जिसमें आप कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट पर अपना नाम, उम्र, डेट ऑफ बर्थ हो या अपना मोबाइल नंबर गलत हो चुका है या आप करेक्शन करना चाहते हैं तो इस वीडियो के माध्यम से आप कर सकते हैं। तो इस वीडियो को शुरू करने से पहले अगर आपको वीडियो पसंद आए रहा हो तो वीडियो को लाइक कीजिएगा। अगर इसी तरह की नॉलेजफुल जानकारी के लिए आप इस चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो चलिए समय न गंवाते हुए आपको वीडियो के टॉपिक की ओर ले जाते हैं और कोविड वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट को करेक्शन करने की पूरी प्रक्रिया हम आपको इस वीडियो में फ्री ऑफ कॉस्ट बताने जा रहे हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। बहुत सारे यूट्यूब वीडियोज में ये बताया गया था कि आपका जो सर्टिफिकेट अगर करेक्ट गलत हो चुका है, करेक्शन करना है, तो आप अपने हॉस्पिटल से जाके उसको सुधार कर सकते हैं। हॉस्पिटल में हेल्थ विभाग से आप जाकर उसको सुधार कर सकते हैं। लेकिन इस वीडियो में आपको बताऊंगा बिना कोई हॉस्पिटल जाए, बिना किसी से मिले आप ऑनलाइन खुद से अपनी सर्टिफिकेट को करेक्शन कर सकते हैं। तो उसके लिए आपको आना होगा Cowin dot G O V dot in की ऑफिशियल वेबसाइट पे, जिसका लिंक मैंने आपको वीडियो की डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिया हूँ। इस वेबसाइट पे यहाँ पे रजिस्टर एंड सिंग इन पे क्लिक करें, यहाँ से आप रजिस्ट्रेशन करते हैं, जहाँ से आप सर्टिफिकेट डाउनलोड करते हैं। यहाँ से आप सर्टिफिकेट डाउनलोड भी कर सकते हैं, रजिस्ट्रेशन भी कर सकते हैं। अगर आप मोबाइल नंबर डालेंगे, अगर मोबाइल नंबर डालने के बाद अगर आपका रजिस्ट्रेशन नहीं हुआ होगा तो रजिस्ट्रेशन के लिए बोलेगा, अगर हो गया होगा तो आपको सर्टिफिकेट डाउनलोड करने के लिए बोलेगा। चलिए यहाँ मोबाइल नंबर देंगे, जैसा कि मैं आपको बता रहा हूँ, मैं आज सुधार करने के बारे में यानी करेक्शन करने के बारे में बता रहा हूँ। तो यहाँ पे हम करेक्शन करने के बारे में जान बता रहे हैं। तो हम रजिस्टर करने के लिए अलग से वीडियो में बताएंगे, लेकिन करेक्शन करने का हम बता रहे हैं। तो यहाँ पे वो नंबर डालेंगे जिस नंबर से इंजेक्शन लेते समय जो नंबर आपने दिया था स्वास्थ्य विभाग को, हेल्थ डिपार्टमेंट को, वो नंबर आपको देना। नंबर अभी आप सुधार नहीं कर सकते, नंबर आगे हम बताएंगे नंबर क्या, कौन सा नंबर सुधार हो सकता है, लेकिन जो नंबर से आपने इंजेक्शन लिया वो नंबर यहाँ पे डालेंगे, गेट ओ टी पी पे क्लिक करेंगे। उसके बाद आपके मोबाइल पे ओ टी पी भेज दिया जाएगा, वन टाइम पासवर्ड। चलिए हमारे पास ओ टी पी रिसीव हो चुका, हम उस ओ टी पी को यहाँ पे एंटर करेंगे। उसके बाद वेरीफाई एंड प्रोसीड बटन पे क्लिक करेंगे। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे हमारा नाम जो है, नाम जो गलती हो चुका है। जैसे कि आप सभी को पता है मेरा नाम जीशान है, लेकिन इन्होंने निशान कर दिया है। और मेरी ईयर वगैरह जो भी जानकारी वो देख सकते हैं। मैंने फर्स्ट डोज लगा चुका, तो अब मेरा सेकेंड डोज का भी डेट आ चुका है, यानी कि कल मेरा सेकेंड डोज है। तो दस दिसंबर को, मैं नौ दिसंबर को ये वीडियो शूट कर रहा हूँ। तो यहाँ से हम सर्टिफिकेट को डाउनलोड भी कर सकते हैं, यहाँ पे हम एक डेट भी सेलेक्ट कर सकते हैं, यानी कि सेकेंड डोज हमें कब चाहिए, या हम दस तारीख के बाद कभी भी कहीं भी इंडिया के किसी भी कोने में किसी भी जगह पे हम सेकेंड डोज लगवा सकते हैं।
ठीक है। सेकंड डोज लगवाने के लिए अपना आधार कार्ड और ये सर्टिफिकेट लेके जाना होगा, क्योंकि वहाँ पे डेट देखते हैं कि आपने फर्स्ट इंजेक्शन किस डेट को लिया है। चलिए यहाँ से सर्टिफिकेट इस पर क्लिक करेंगे नॉर्मली तो आपका सर्टिफिकेट डाउनलोड हो जाएगा। सर्टिफिकेट भी डाउनलोड करना आप इसी वीडियो में सीख जाइए। तो ये लॉगिन करेंगे सर्टिफिकेट डाउनलोड, तो यहाँ पे क्लिक कीजिए, ये सर्टिफिकेट आपका डाउनलोड हो जाएगा। चलिए हम सुधार करेंगे। सुधार करने के लिए यहाँ पे देखिए ये ऑप्शन दिया गया रेस अन इशू, यहाँ पे इस ऑप्शन पे आपको क्लिक करना है, सुधार करेंगे। उसके बाद देखिए यहाँ पे आ गया correction in my certificate regarding name, age, gender, photo I D, यानी कि आपका, आपका नाम गलत हो गया या एज गलत गलत हो गया है या जेंडर या फोटो आईडी यानी जो भी प्रूफ दिए तो वो प्रूफ का नंबर गलती हो चुका है, तो आप इस माध्यम से करेक्शन कर सकते हैं। अगर आपने दो डोज लगा चुका है लेकिन एक डोज जो वो अदर सर्टिफिकेट प्रूफ से लगाए थे और दूसरी डोज अदर प्रूफ से लगाए थे, अगर दोनों दोनों का अलग अलग सर्टिफिकेट हो चुका है, आप दोनों को मिला के एक सर्टिफिकेट बनाना चाहते तो मर्ज मर्ज करना चाहते हैं तो आप इसके ऑप्शन को सेलेक्ट करेंगे। अगर कोई विदेश जाना चाहता है तो वो अपनी वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट पे पासपोर्ट का डिटेल यहाँ से ऐड कर सकता है, ताकि उसकी vaccine certificate पे जो कोरोना वायरस की टीकाकरण सर्टिफिकेट उस पर अपने पासपोर्ट की डिटेल अपडेट कर सकता है, ताकि वो सर्टिफिकेट के माध्यम से वो विदेश भी जा सके। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन है। यहाँ पे देखिए transfer a new number, transfer a member to new number, यानी कि आपका दो नंबर है, मतलब आपका दो नंबर जिस नंबर से आपने ये अकाउंट बनाया है, आप चाहते हैं अपना इस नंबर को चेंज करके दूसरे नंबर से अपना ये करें, यानी कि ट्रांसफर करना होगा, transfer a member to new number, यानी कि आप चाहते हैं ये नंबर से जिस नंबर से आप रजिस्टर किए थे इस नंबर को हटा के दूसरे नंबर से आप करना चाहते हैं, यानी कि कोई आपका टीकाकरण इंजेक्शन ले रहा था वो आपका नंबर दे दिया, लेकिन आप चाहते हैं कि आप अपने नंबर हटा के उसका नंबर देने के लिए, तो आप अपने प्रोफाइल को लॉगिन करके ट्रांसफर ए मेंबर पे कर सकते हैं, लेकिन इसके लिए मैं अलग वीडियो में आपको बताऊंगा। चलिए आज का जो टॉपिक है वो हम बताते हैं। यहाँ पे certificate in my correction, correction in my certificate, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद यहाँ मेंबर आएगा, जैसे कि इस आईडी में जितने मेंबर का रजिस्ट्रेशन होगा सभी का नाम यहाँ पे शो करेगा। तो इस अकाउंट से जितने मेंबर का आपने रजिस्ट्रेशन किया होगा या इस नंबर से जितने भी मेंबर का आपने इंजेक्शन लिया होगा सभी का नाम यहाँ पे शो करेगा। मैंने इस नंबर से मैं अपना ही रजिस्ट्रेशन किया हूँ, इसलिए यहाँ पे मेरा ही नाम शो कर रहा है। और यहाँ पे यहाँ पे एक चीज दिया गया है, इसे आप एक ही बार चेंज कर सकते हैं, या अपना नाम या डेट ऑफ बर्थ या जेंडर या फोटो आईडी प्रूफ सिर्फ और सिर्फ एक बार आप चेंज कर सकते हैं। एक बार अगर चेंज कर लेते तो दूसरी बार आप चेंज नहीं कर सकते। यहाँ पे क्लियरली इंपोर्टेंट नोटिस में दिया गया, ठीक है। उसके बाद ऑल चेंज are permanent, उसके बाद जो चेंज कीजिएगा वो नहीं होगा। अभी जो चेंज करने के बाद न्यू सर्टिफिकेट बनेगा वो आपका परमानेंट हो जाएगा। उसके बाद यहाँ पे चलिए मेंबर को क्लिक करेंगे, इसका नाम सुधार करना है, इसको सेलेक्ट करेंगे। जैसे इसको सेलेक्ट करेंगे यहाँ पे देखिए एडिट करने का ऑप्शन, आपका नाम के सामने चेंज का ऑप्शन और डेट ऑफ बर्थ के सामने चेंज का ऑप्शन, मेल के सामने चेंज, जेंडर से फोटो आईडी यानी कि जो भी डॉक्यूमेंट देते उसको चेंज करना चाहते आप यहाँ से चेंज कर सकते हैं।
ठीक है, जैसा कि मुझे नाम चेंज करना है तो नाम पे यहाँ पे नेम के सामने जो चेंज बटन है इस पे क्लिक करेंगे। यहाँ पे आपको अपना न्यू नेम देना है, जो भी आपका न्यू नेम है वो यहाँ पे आपको दे देना होगा। चलिए मैं अपना न्यू नेम यहाँ पे दिया हूँ एम डी जीशान आरिफ। पहले मेरा देखिए एम डी निशान था, क्योंकि मेरा न्यू नेम है एम डी जीशान आरिफ। उसके बाद अगर हम I D proof change करना चाहिए चेंज कर सकते हैं। उसके बाद जो भी I D proof यहाँ पे है या जो भी I D proof आप देना चाहते हैं वो आपको यहाँ पे अपलोड करना है। अगर I D proof change कर रहे हैं तो न्यू जो I D proof वो देंगे, अगर नहीं I D proof change कर रहे हैं तो ये जो I D proof दिया गया है इसको चेंज नहीं करेंगे। तो जो भी नाम आप न्यू नाम दे रहे हैं उस नाम का एक सर्टिफिकेट अपलोड करना है, यानी कि प्रूफ। जैसे कि मेरा नाम न्यू एम डी जीशान आरिफ है, तो एम डी जीशान आरिफ के नाम का कोई प्रूफ होगा वो हमको यहाँ पे अपलोड करना होगा, जिसके लिए अपलोड फाइल पे क्लिक करेंगे। तो मैंने अपना न्यू नाम डाल दिया, यहाँ पे डॉक्यूमेंट पे अपलोड कर दिया जो मेरा न्यू नाम से है। उसके बाद यहाँ पे क्या करना है, मुझे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करना है। यहाँ पे बताया जा रहा है चेंज होने में अड़तालीस घंटे का समय लग सकता है, लेकिन मेरा जो है वो आधा घंटा में कर दिया गया था दूसरे आईडी पे, इसलिए मैं आपको बता रहा हूँ आधा घंटा में भी आपका हो सकता है, ज़्यादा से ज़्यादा अड़तालीस घंटे का समय आपको यहाँ पे लग सकता है। उसके बाद यहाँ पे कह रहा है अपलोड ए फोटो आईडी, यानी जो भी डॉक्यूमेंट आपका फोटो है वो भी वो डॉक्यूमेंट आपको अपलोड करना होगा। यहाँ पे हम वोटर आईडी कार्ड अपलोड कर चुके हैं। उसके बाद यहाँ पे कंटिन्यू बटन पे क्लिक करेंगे। कंटिन्यू बटन पे क्लिक करने के बाद आपका डॉक्यूमेंट यहाँ पे शो करेगा, आपका पुराना नाम फ्रॉम से और टू नया नाम कौन सा नाम है वो आपको यहाँ पे दिखा देगा कौन सा नाम आपका होने वाला है। और ईयर यहाँ पे आपका, उसके बाद जेंडर, ये सब यहाँ पे दिखा, तो इसे अभी भी एडिट कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे सबमिट रिक्वेस्ट पे क्लिक करेंगे तो देख सकते हैं मेरा सबमिट हो चुका है। आप वीडियो में समय भी देख रहे होंगे, यहाँ पे देख सकते हैं अभी कितना हुआ, तीन बज के इक्कीस मिनट पी एम में हो चुका है, जो कि अभी मैंने अपडेट कर दिया गया। और मुझे एस एम एस अभी जस्ट मिल चुका है कि हमारा सर्टिफिकेट जो अपडेट हो चुका है। यहाँ से आप स्टेटस भी ट्रैक कर सकते हैं, लेकिन एस एम एस के द्वारा हमें अब सूचित कर दिया गया है कि आपका डॉक्यूमेंट अपडेट कर दिया गया है। यानी कि अभी आपने देखा लाइव दो मिनटों में हमारा सर्टिफिकेट का करेक्शन हो गया। यहाँ पे हम बैक जाएंगे, अब यहाँ पे हमारा न्यू सर्टिफिकेट, यहाँ पे देखेंगे नाम भी हमारा जो चेंज हो चुका है, जो कि आप शुरू से देखेंगे तो यहाँ पे टाइमिंग होगा कब मेरा वीडियो शुरू हुआ था, कब मैं सबमिट किया था और कब मेरा सर्टिफिकेट यहाँ पे अपडेट हो गया है। यानी देख सकते तुरंत हमारा सर्टिफिकेट पे जो नाम था वो अपडेट हो गया है, जो कि आप देख सकते हैं। यहाँ पे सर्टिफिकेट पे क्लिक करेंगे, हम न्यू नाम हम सर्टिफिकेट पे देख लेते हैं। ये सर्टिफिकेट डाउनलोड हो चुका है, इस पर क्लिक करेंगे। उसके बाद देख सकते हैं ये मेरा सर्टिफिकेट जिसे मैंने जूम कर दिया, यहाँ पे देख सकते हैं मेरा नाम, फुल नाम जो वो चेंज कर दिया गया है। आपने लाइव देखा, एक से दो मिनट के अंदर हमारा सर्टिफिकेट अपडेट हो चुका होकर सर्टिफिकेट पी डी एफ में भी मिल चुका नया पी डी एफ, यानी कि एक से दो मिनट में हमारा नाम भी अपडेट हो चुका है और नया नाम के साथ हमारा सर्टिफिकेट भी जारी होकर हमें दे दिया गया है। इस तरह अपने सर्टिफिकेट को आप खुद से चेंज कर सकते हैं, अपडेट कर सकते हैं। मोबाइल नंबर अपडेट करने के बारे में नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा, यानी कि आप किसी का किसी का वैक्सीनेशन में आपका मोबाइल नंबर आ गया है तो आप चाहते हैं अपना मोबाइल नंबर हटा देने के लिए, वो भी हटा सकते हैं। उसके बारे में नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगा, उसके लिए आप चैनल पर बने रहे, चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे। अगर वीडियो पसंद आए वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर जरूर कीजिए जो इस बात को लेकर परेशान थे कि अपने कोविड नाइन्टीन सर्टिफिकेट को किस तरह Correction online खुद से कर कर सकते। तो चलिए फिर मिलते हैं ऐसे ही नॉलेजफुल जानकारी के साथ।